नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक वीडियो में। और आज बात करेंगे बहुत चर्चित विषय पर, वो होता है ipill का साइड इफेक्ट। बहुत से लोगों का मानना था, मेरा फीमेल व्यूअर्स जो है वो लिखते थे कि आई पिल्स की साइड इफेक्ट को बात बताए, उसके बारे में थोड़ा कुछ बताए ताकि हमें पता चले कि उसकी यूटिलाइजेशन और यूज़ करना ठीक रहेगा या नहीं। देखो, एक एक बात होता है कि ipill है emergency contraceptive pill. मैं रिपीट करता हूँ, emergency contraceptive pill मतलब ये oral contraceptive pill नहीं है, रेगुलर oral contraceptive pill बिल्कुल नहीं है। ये दो अलग चीज़ होते हैं। contraceptive pill का मतलब होता है जो दवाई आपको प्रेगनेंसी से बचाता है, राइट, unwanted pregnancy से आपको रोकता है, तो उसको contraceptive pill बोलते हैं। अब ऐसे contraceptive pill जो रेगुलरली कोई इंसान ले सकता है वो oral contraceptive pill होता है, जो एक इंसान, एक औरत जो है साल भर ले सकते हैं और हर महीने में 21 दिन का एक साइकिल, उसमें वो पिल को लेना पड़ता है। उसके बाद एक नॉर्मल प्रोसेस में आपका मेंस्ट्रुएशन पीरियड जो है चलता है। और ये उन लोगों को प्रिस्क्राइब किया जाता है जिन लोगों को इरेगुलर पीरियड्स रहता है या फिर polycystic ovarian syndrome, PCOS, PCOD का प्रॉब्लम है, उन औरत में ये दिया ज़्यादा जाता है। मगर यहाँ बात कर रहे हैं ipill के बारे में, जो emergency contraceptive है। क्योंकि ये पिल emergency contraceptive है, आप इसको रेगुलर बेसिस पे यूज़ नहीं कर सकते। रेगुलर बेसिस पे इसको यूज़ करने पर जो है हानि पहुंचेगा और उसके बारे में भी बात करेंगे। अब देखो, ये जो ipill है क्यों emergency contraceptive है, क्योंकि इसका जो कंपोनेंट है वो होता है प्रोजेस्टिन। अब प्रोजेस्टिन जो है फीमेल हार्मोन होता है, वो फीमेल हार्मोन का काम क्या होता है, ये तीन जगह पे अलग अलग जोन पे काम करता है। पहली बात तो है कि ये ओवरी से जो एग तैयार होता है, फीमेल के बॉडी में ओवरी होता है, वहाँ से एग तैयार होता है और मेल स्पर्म प्रोवाइड करते हैं। तो स्पर्म जाके ओवरी से एक से एक को फर्टिलाइज करता है। फर्टिलाइजेशन होने के बाद फर्टिलाइज्ड एग जाके यूटेराइन वाल, जो यूटेराइन की दीवार है वहाँ पे इम्प्लांट होता है, वहीं से प्रेगनेंसी का स्टार्ट होता है। तो ये नॉर्मल प्रोसेस है। अब ये जो पिल है प्रोजेस्टिन से बना हुआ i pill, emergency contraceptive pill, ये पिल तीनों जगह काम करता है। ये पहली बात तो है कि ओवरी से एग तैयार होने में उसको रोकता है। सेकेंड थिंग, स्पर्म एग को जो फर्टिलाइज करता है उसे रोकता है। और तीसरी चीज, यूटेरियन लाइन को भी ऐसे मॉडिफाई करता है, चेंज करता है ताकि वो फर्टिलाइज्ड एग जाके यूटेरियन वाल में नहीं इम्प्लांट हो पाए। तो इसी के कारण ये तीनों जगह काम करता है। इसी के कारण बहुत ही इफेक्टिव है, 95% एफिकेसी रेट है इस पर्टिकुलर दवाई का। अगर आप इसको राइट आफ्टर जब आप, आपको पता चले कि अनवांटेड सेक्स हो गया, unwanted pregnancy को आप रोकना चाह रहे हो, तब जाके 24 आवर्स से 72 आवर्स के बीच अगर आप ये मेडिकेशन लेते हो पोस्ट सेक्स, तब ये काम करेगा। पोस्ट कॉइटस अगर जब 24 से 72 आवर्स के बीच आप लेते हो, तब जितना डिले करोगे इसका इफेक्टिविटी कम होता रहेगा। और बहत्तर घंटे के बाद अगर लोगे तो एफिशिएंसी रेट जो है 95% हमने बताया वो स्टैंड नहीं करेगा।
ठीक है, तो इसे तभी लेना है अगर आपके, आपको किसी भी तरह अनवांटेड सेक्स आपको हो गया और आपको अभी प्रिवेंट करना है प्रेगनेंसी को, आपको पता नहीं चल रहा है, तब जाके विद इन 72 आवर्स आपको इसको कंज्यूम करना है। अदरवाइज देखो, ये जो पिल है ये आपको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से नहीं बचाता है। इसका प्राइस भी हाई है, इससे ज़्यादा, इससे कम प्राइस में आपको कॉन्डम मिल जाता है जो आपको एसटीडी से भी बचाता है और आपको प्रेगनेंसी में भी बचाता है। तो एक इतना कम सस्ता वाला जो चीज़ होता है कॉन्डम, आप उसको यूज़ करो for preventing pregnancy, for preventing sexually transmitted diseases, है ना। तो वो अगर हो जाता है तो इसका कोई ज़रूरत ही नहीं है। मगर वो अगर कहीं किसी कारण मिस होता है और फिर भी आपको प्रेगनेंसी को रोकना है, आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है, तो तब जाके आप 24 से 72 घंटे के बीच ipill यूज़ करो तो जाके ये काम करेगा। अब बात करते हैं कि ipill के साइड इफेक्ट्स। देखो, ipill ऐसा एक पिल है जो emergency contraceptive pill है, आप रेगुलरली इसको नहीं यूज़ कर सकते। और अगर प्रोलॉन्ग्ड आप इसको यूज़ करोगे, नॉर्मल कुछ साइड इफेक्ट्स हैं, जैसे कि ipill लेने से आपका जो अगला पीरियड होगा, नेक्स्ट कंसेक्यूटिव पीरियड, वो डिले हो सकता है, उसमें टाइम थोड़ा डिले हो सकता है, नेचुरल है। उसके साथ साथ हो सकता है आप कुछ नोजिया और वॉमिटिंग टेंडेंसीज आना, कुछ मूड स्विंग रहना, उसके साथ साथ एब्डोमिनल एक डिस्कम्फर्ट, पेल्विक एरिया जो होता है जेनिटल एरिया के आसपास, वहाँ के कुछ डिस्कम्फर्ट होना, दर्द थोड़ा बहुत होना, और कभी कभार यूरिन में ब्लीडिंग आ सकता है, यूरिन में ब्लीडिंग हो सकता है बहुत रेयरली। मगर कोई इंसान अगर बार बार ये पिल ले रहा है, मतलब वो विदाउट यूजिंग कॉन्डम सेक्स कर रहे हैं, उसके बाद जाके बहत्तर घंटे के बीच ipill ले लेंगे, ऐसे करके अगर यूटिलाइज कर रहे हैं तो वो बहुत ही गलत बात है। वो वो करने से क्या होगा, आपकी इंटेस्टिनल, आपके जो सॉरी यूटेरिन जो वाल है उसमें ऐसे परमानेंट डैमेजेस हो सकता है। फ्यूचर में कभी अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहो तो जाके दिक्कत आ सकता है। तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको इस दवाई को इमरजेंसी एसओएस के तौर पे यूज़ करना चाहिए, ना तो कि रेगुलर दवाई के तौर पे यूज़ करना है। रेगुलर अगर आपको करना है कोई बात नहीं है, आप करो, उसके लिए अलग पिल है, अलग अलग अवेलेबल है, अलग चीज़ें, अब उसको यूटिलाइज करो ना। आप रेगुलर लो इक्कीस दिन तक, फिर उसके बाद नॉर्मल पीरियड होगा, नॉर्मल प्रोसेस रहेगा, दैट्स फाइन। उसका भी इफेक्टिविटी रेट 95% से ज़्यादा ही है, वो आप यूज़ कर सकते हो। मगर यहाँ पर इसको तभी यूज़ करना है जब कोई और चारा आपके पास ना हो, अदरवाइज आपके मेंस्ट्रुएशन जो साइकिल है उसमें इफेक्ट आएगा ज़्यादा प्रोलॉन्ग टाइम पे लेने पर, जो रेगुलर साइकिल है वो ठीक से नहीं कंडक्ट होगा। उसके साथ पेल्विक एरिया में दर्द रहना, वेट में कुछ चेंजेस आना, मूड स्विंग होना, ये सारे सारे side effects ipill कंज्यूम करने पर हो सकता है। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखना, ipill is a very good medication, very useful, जो बिना प्रिस्क्रिप्शन से अवेलेबल है, जो बहुत कम में दाम में ही अवेलेबल है, रिजनेबल प्राइस, कम नहीं बोलूँगा, रिजनेबल प्राइस में ही अवेलेबल है, और आप इसको यूटिलाइज कर सकते हो। मगर use it before you know, ये सारी चीज़ जानने के बाद ही आप यूज़ करो। ठीक है, तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, और ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे इसी के कारण बेल आइकन को भी दबाना। Thank you, bye.